तो अब तक हमने देखा कि भिन्नताएँ एक अंतर्निहित प्रवृत्ति है जो लैंगिक जनन के दौरान डीएनए कॉपिंग में गलतियों की वजह से हो जाती है। तो आइए इसको और अच्छे से समझते हैं। मान लीजिए 12 बीटल्स का एक झुंड है जो एक हरे रंग के झाड़ी वाले पेड़ पर रहता है। अब इस झुंड में जनन करना शुरू किया और जैसा कि हम जानते हैं कि लैंगिक जनन में भिन्नताएँ आती है तो वो इनमें भी है। अब सोचिए कि कौवे आते हैं और इन बीटल्स को खा जाते हैं। तो जितने बीटल्स कौवा खाता है, उतने ही कम बीटल्स बचते हैं जनन करने के लिए। अचानक एक रंग की भिन्नता उत्पन्न हुई, जिसके कारण एक बीटल हरे रंग का पैदा हो गया और इन्हीं हरे बीटल्स ने आगे जनन किया और बहुत सारे हरे बीटल्स बने। इसके कारण हुआ यह है कि कौवे इन बीटल्स को देख नहीं पाया और उसका भोजन कम हो गया। अब आगे क्या हुआ कि जब इन हरे बीटल्स ने जनन करना शुरू किया, तब अचानक एक और भिन्नता उत्पन्न हुई और नीले बीटल्स पैदा हो गए। और ऐसे ही धीरे धीरे जनन करके यह नीले बीटल्स की जनसंख्या में बढ़ने लगे। अब जब कौआ दोबारा इन्हें खाने आए तो उन्होंने देखा कि भोजन फिर बढ़ गया है, क्योंकि नीले और बचे हुए कुछ लाल बीटल्स को देखना आसान था। पर इस दौरान नीले बीटल्स जनन करते रहे और खुद को बढ़ाते रहे और धीरे धीरे करके पूरी जनसंख्या में फैल गए। लेकिन उसी समय एक घटना हुई जिसमें कुछ हाथियों ने इन झाड़ियों को कुचल दिया जहाँ पर ये बीटल्स रहते थे, जिससे इन बीटल्स की ज़्यादातर संख्या मारी गई। पर संयोगवश जो बीटल्स बचे वह ज़्यादातर नीले थे। तो इस पूरी घटना से हम कह सकते हैं कि अचानक आई एक भिन्नता धीरे धीरे पूरी जनसंख्या में फैल गई। सीधे शब्दों में कहें तो एक अनुवांशिक गुण की आवृत्ति पीढ़ियों के दौरान बदल गई। और इस घटना में वह गुण था बीटल्स का रंग जो पीढ़ी दर पीढ़ी चेंज हो रहा था, जो पहली पीढ़ी में पूरा लाल था, दूसरी पीढ़ी में ज़्यादा हरा और कम लाल था, और तीसरी पीढ़ी में ज़्यादा नीला और कम हरा और लाल था। तो जैसे कि हमने पहले पढ़ा कि जीन ही गुण को नियंत्रित करता है तो हम यह कह सकते हैं एक जीन की आवृत्ति जो इस केस में रंग है, पीढ़ी दर पीढ़ी बदल रही है।
और इसी घटना से विकास का कॉन्सेप्ट मतलब इंग्लिश में Evolution का कॉन्सेप्ट का जन्म हुआ, जिसका अर्थ है वह धीमे बदलाव या विभिन्नताएँ जो एक जनसंख्या में उनकी आवश्यकता के अनुसार एक समय काल में होते हैं। इसकी परिभाषा को अपनी कॉपी में लिख लीजिए। आगे बढ़ते हैं। अब जरा यह सोचकर बताइए कि आपके अनुसार कौन सी विभिन्नताएँ बीटल्स के लिए सबसे लाभदायक होती अगर वह नीली पत्तियों वाले पौधे पर रहते तो? सही सोचा आपने। इस स्थिति में नीले रंग वाली विभिन्नता सबसे लाभदायक होती, क्योंकि नीले पत्तों पर कौवे को नीले बीटल्स तो दिखते ही नहीं। चलिए अब एक सवाल देखते हैं। बीटल्स के रंग में कौवे के बचने के लिए किया गया परिवर्तन को हम क्या कहते हैं? विकल्प आपके सामने है। सही उत्तर है प्राकृतिक चयन, क्योंकि बीटल्स मर रहे थे तो वह खुद को कौवे के हमले से बचने के लिए उन्होंने रंग में होने वाली विविधता को अंगीकृत किया।